देपालपूर विधानसबर श्रीत के लोगों को बड़ी सोगार देते वे घुशना की है कि देपालपूर विधानसबर श्रीत में रहने वाले सभी वर्ग के लोगों के विध्यार्तियों को पढ़ने के लिए अब शहर की ओर नहीं जाना पड़ेगा पड़ाई से संबा दित सभी सुविदाय यहीं उपलब कराई जाएगे। कालपूर में ही पड़ पाएंगे जिसको लेकर उनके द्वारा एक चिनित इस्तान पर सभी बच्चों को निश्चिल कॉलेजों में एड्मिशन दिलवा कर करवाया जाएगा। साथ ही कॉलेजों की फैकल्टी आकर उन बच्चों को पड़ाईगी उन मांग दर्शक करेगी। दिपालपूर विधान सबागे काफी लंबे समय से कही ने कही देखने में आ रहा था कि 12 के बाद काफी बच्चे समय के आभाव में और आर्थी किस्तिकी आभाव में जिस प्रकार से कोरोना की जो महामारी आई हर एक जेब के उपर कही ने कही बड़ा बोज आया है उसी च दिपालपूर विधान सबागे समस्त बारवी पास बच्चे जो भी पढ़ने के इच्छुख हो उन सब को निशुल मेनेजमेंट कोर्स जो है वो मेरे द्वारा कराये जाएगा जिनका एडमिशन के लिए मेरे आफिस देपालपूर में वह संपर्प कर सकते हैं उन सब का ए सब्सक्ति एना सबी आएंगी उसमें कोर्सेज जो है वो मेरे बच्चा यहां पढ़ेगा और निशुल रहेगा ये मेरी तरब से पुरे हमारे कांग्रेस परीवार की देपालपूर की ओर से निशुल की ब्योस्ता हम लोग करने जा रहे हैं दौफेर न्यूस के लिए देपारपूर से संदिप सेन की रिपोर्ट